हलो एंड वेल्कम तो मैं चाहूं वियाकाज आज मैं आपको नई टाटा एस गोल्ड के सी एक्स वेरियंट का रिव्यू देने जा रहा हूं बेज कलर में तो चले बिने किसी देरी के अब हम शुरू करते हैं तो यह है आपके सामने एस गोल्ड का सी एक्स वेरियंट यह इंडिया का मोस्ट एफोर्डेबल फोर वील कमर्शल वेहिकल है इसमें आपको पावर्फुल 694 सीसी का दो सिलेंटर का इंजन मिलता है जो बीच सिक्स है और इस गाड़ी की प्राइस टार्ट होती है 3.99 लैक से और इस तक ट्रबी स्लाग से ज्यादा एस गोल्ड बिक चुके हैं और यह गाड़ी दो कला आप्शन में आती है बेज और वाइट कलम है और यह आपके सामने बेज कलम है इसमें आपको 2100 mm का बड़ा वील बेस मिलता है और आप देख सकते हैं इस गाड़ी का फ्रांट लो अधिॡिया अधिस की गरल हिसका आपको घंचीड उलता है और यह हडरी एड़ाइट का लेड यह बमपर अधिक्र इसमें आपको बड़ी ग्राउंड मिलती है, कि आपको 150 mm की पड Alrighty chillyrants मिलती है और यह इसके वाइपर्स और यह इस गड़ी का साइड प्रोफाइल और यह इसका पैसेंजर साइड दोर और यह मैनुवली अजेस्टिबल साइड विव मेरर्स और यह इसका हैंडल और यह इंडिकेटर मिलता है और यह है इसका टायर इसके प्रोफाइल है इसमें आपको बारा इंच की यह टायर मिलते है और यह इसमें आपको यह इसमें सॉनिक की बैटरी भी मिलती है और यह इसका फ्यूल टैंक जिसमें आपको 26 लिटर फ्यूल टैंक मिलता है और यह इसका रेर टायर यह था इसका साइड प्रोफाइल तो चलिए इसका बैक लुक देखते हैं तो बैक से यह है इसका लुक और यह इसका लोडिंग बे है इसके लोडिंग बे की कैपैसिटी है 710 कीजी और यह 8.2 फीट लॉंग है और यह इसके टेलाइट और यह रेर पार्किंग संसर्स और यह लाइट और यह टेलाइट और यह स्पेर विल मिलता है यह भी सेम प्रोफाइल का टाय मिलता है और यह हैंडल से हम ओपन करते हैं इसका लुडिंग बे तो यह आप देख सकते हैं इसका लुडिंग बे इस पे ग्रूज मिलते हैं जो सामंग को पकड़ के रखते हैं तो चलिए अब हम इस गाड़ी का इंटियर रेचा करते हैं और यह CX की ब्रैंडिंग और यह इसका ड्राइवर साइड डॉर और यह इसमें की होल मिलता है और यह हैंडल और यह है इस गाड़ी का डॉर इस पे यह सिंगल कलर फिनिश मिलती है ब्लैक कलर में और यह है इस गाड़ी का हैंडल विंडो अब डाउन और यह हैंडल तो यह था इस गाड़ी का डॉर तो यह अब हम इसका इंटियर देखते हैं तो यह है इस गाड़ी का कैबिन इसमें बहुत ही अच्छी स्पेस मिलती है और यह इसका interior इसमें इस single color interior मिलता है और यह है इस गाड़ी की seat इसमें इस पर यह अपलुस्टरी मिलती है और यह बड़ी soft seats है और यह adjustable seats है सीर्स के पीछे भी आपको स्टोरेश स्पेस मिलती है इसके पीछे आपको ये टूल्स मिलते है थोड़े तो चलिए अब हम अंदर से देखते है तो ये है इस गाड़ी की टू स्पोक स्टेरिंग विल जिस पर ये दो हां के बटन मिलते है और ये सेंटर में टाटा का लोगो और ये आप देख सकते हैं इसका डैश बॉर्ड और इसमें बड़ी एच्छी विजिबिल्टी मिलती है और ये इसका रेर व्यू मिरर और पैसेंजर साइट से संवाइजर नहीं मिलता है और ये ड्राइवर साइट से संवाइजर मिलता है और ये है इस गाड़ी की ये सिंपल की मिलती है इसमें और यह है इस गाड़ी का फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इस पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है और यह हेडलाइट के कंट्रोल मिलते हैं और यह देश्बूर्ड हार्ड प्लस्टिक में मलता है अब देख सहते हैं इसमें किनी स्पेस आफर गिया है और यह यूएस्बी पोड मिलता है यह फाइवम एमपियर्स का यूएस्बी पोर्ट है और यह स्टेरियो के लिए जगा मिलती है और ये Eco Mode और ये इसका Glow Box इसमें भी आपको थोड़ी स्पेस मिलती है और ये Manual मिलता है और ये आप देख सकते हैं कि नीज स्पेस आफर किये और ये Passenger Side Door और ये Handle और ये Light मिलती है और ये और ये आप देख सकते हैं इसका Headroom भी बहुत है मिलता है और ये पीछे देखने के लिए पिरिटो और ये इस गाड़ी का 4-speed Manual Gear Box इसमें सिर्फ 4-speed Manual Gear Box आता है इस गोल्ड में 5-speed मिलता है और ये इसके Seed Belts तो ये था टा टा इस गोल्ड TX-Waynet का रिव्यूँ तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप फ्यूचर में ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए